नमस्कार, आज हम चर्चा करेंगे मलेरिया के विषय में। मलेरिया क्या होता है, कैसे फैलता है और इसका इलाज क्या है। मलेरिया एक संचारी रोग है जो परजीवी के संक्रमण से होता है। मलेरिया के कारण अल्परक्तता व पीलिया भी हो सकता है। यदि इसका तुरंत इलाज न किया जाए तो गुर्दे विफल, समूर्छा व मृत्यु भी हो सकती है। संक्रमित मादा एनाफिलीज मच्छर व्यक्ति को काटता है। परजीवी यकृत कोशिका में प्रवेश करते हैं। परजीवी कई गुणा पर बढ़ते हैं, मल्टीप्लाई होते हैं। परजीवी रक्तधारा में प्रवेश करते हैं। परजीवी लाल रक्त कोशिकाओं में प्रवेश कर तब तक संख्या में बढ़ते रहते हैं जब तक वह फट न जाए और तब परजीवी दूसरी लाल रक्त कोशिकाओं में संक्रमित करते हैं। कुछ परजीवी युग्म जनक बन जाते हैं और जब कोई मादा एनाफिलीज मच्छर संक्रमित व्यक्ति को काटता है तब ये परजीवी उस मच्छर में प्रवेश कर जाते हैं। इस प्रकार वह मच्छर मलेरिया के रोगाणुओं का वाहक बन जाता है। यदि हम मलेरिया के लक्षणों की बात करें तो मलेरिया में मतली व उल्टियाँ होती हैं, पसीना व तेज बुखार आता है, थकान व बदन दर्द होता है, कपकपी करके बुखार आती है या कपकपी छूटना व ठंड लगना जैसे लक्षण होते हैं। इसके लिए ब्लड इन्वेस्टिगेशन करते हैं। ब्लड इन्वेस्टिगेशन करके ये पता करते हैं कि इस व्यक्ति को मलेरिया पैरासाइट का इन्फेक्शन है कि नहीं है। रिपोर्ट डॉक्टर को दिखाते हैं। यदि मलेरिया पॉजिटिव है तो जो भी डॉक्टर आपको एडवाइस करता है, जो भी मेडिसिन एडवाइस करता है, उस मेडिसिन को टाइम से लेना चाहिए। गंभीर मामला है तो खून चढ़वा लेना चाहिए, ब्लड ट्रांसफ्यूजन कराना चाहिए, मच्छरदानी लगा करके सोना चाहिए, कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव करें तथा मच्छर भगाने वाले दवाइयों का या पदार्थों का प्रयोग करें। अपने आसपास सफाई बनाए रखें तथा पानी को खड़ा न होने दें। पानी को, टंकियों को सदैव ढककर रखें और यदि आपके आसपास पानी का कलेक्शन है तो उसको साफ करते रहें। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें।